प्यारे बच्चों, आज हम अपनी पूरक पठन पुस्तिका संचयन से पाठ तीन, टोपी शुक्ला का पांचवा भाग पढ़ेंगे। इस पाठ के लेखक राही मासूम रजा जी हैं। बच्चों, अभी तक हमने पढ़ा टोपी और इफ़न में प्रगाढ़ मित्रता थी। टोपी के परिवार में उसकी दादी, भाई माता पिता थे, लेकिन वह स्वयं को अकेला महसूस करता था। टोपी को इफ़न की दादी की पूर्वी बोली बहुत पसंद थी। वह जब भी इफ़न के घर जाता, दादी के पास ही बैठता। इफ़न की दादी की मृत्यु के बाद टोपी उदास रहने लगा। इफ़न के पिता का तबादला होने से वह और भी अकेला पड़ गया था। घर में टोपी स्वयं को काफ़ी उपेक्षित महसूस करता था। वह जब भी पढ़ने बैठता तो मुन्नी बाबू और राम दुलारी को कोई ना कोई काम याद आ जाता। रही सही कसर भैरव पूरी कर देता। वह उसकी कॉपियों के पन्नों के हवाई जहाज़ बना उड़ा डालता। इस तरह तेज बुद्धि का होने के बावजूद वह पहली बार नौवीं कक्षा में फेल हो गया था। दूसरे साल वह टाइफाइड से ग्रसित हो गया था, इसलिए वह दूसरी बार भी नौवीं कक्षा में फेल हो गया। तीसरी बार, तीसरे साल बड़ी मुश्किल से वह थर्ड डिवीज़न में नौवीं कक्षा पास हो पाया। आइए कहानी का अगला भाग पढ़ते हैं। परंतु हमें उसकी मुश्किलों का भी, को भी ध्यान में रखना चाहिए। सन उनचास में वह अपने साथियों के साथ था। वह फेल हो गया, साथी आगे निकल गए, वह रह गया। सन पचास में उसे उसी दर्जे में उन लड़कों के साथ बैठना पड़ा जो पिछले साल आठवें में थे। तो सन उनचास में जब वो पहली बार नौवीं कक्षा में था, वो फेल हो गया और उसके जो साथी थे वो उससे आगे निकल गए थे, वो सब दस, दसवीं कक्षा में रह गए थे। ठीक है, अब सन पचास में उसे उसी कक्षा में उन लड़कों के साथ बैठना पड़ा जो पिछले साल आठवीं कक्षा में थे। पीछे वालों के साथ एक ही दर्जे में बैठना कोई आसान काम नहीं है। ठीक है, अपने से एक साल पीछे के कक्षा के बच्चों के साथ बैठना बहुत मुश्किल होता है। तो यहाँ अपने से छोटी कक्षा के साथ बैठने वाले या अपने से छोटे बच्चों के साथ बैठने में टोपी को अपमानित महसूस होता था। उसके दोस्त दसवें में थे, वह उन्हीं से मिलता, उन्हीं के साथ खेलता। जो टोपी के दोस्त थे, जो उसके साथ पढ़ने वाले थे, वो दसवीं में पहुंच गए थे। तो टोपी उन्हीं से मिलता था, उन्हीं से बातें करता था, उन्हीं के साथ खेलता था।
अपने साथ हो जाने वालों में से किसी के साथ उसकी दोस्ती ना हो सकी। ये जो अब उसकी कक्षा में, जो आठवीं कक्षा से पास होकर नवीं में आए थे, ऐसे बच्चों से उसकी दोस्ती नहीं हो सकी थी। वह जब भी क्लास में बैठता, उसे अपना बैठना अजीब लगता। उस पर सितम यह हुआ कि कमज़ोर लड़कों को मास्टर जी समझाते तो उसकी मिसाल देते। सितम मतलब जुल्म, मिसाल मतलब उदाहरण। तो उसे अपने से छोटी कक्षा वालों के साथ बैठना बड़ा अजीब सा लगता था और उस पर जुल, जुल्म क्या होता, सितम क्या होता। जब भी कक्षा के कमज़ोर बच्चों को, बुद्धू बच्चों को मास्टर जी कुछ समझाते तो उसका ही उदाहरण देते। क्या मतलब है साम अवतार या मोहम्मद अली बलभद्र की तरह इसी दर्जे में टिके रहना चाहते हो क्या? ठीक है, जब किसी कमज़ोर बच्चे को मास्टर जी समझाते तो उसे कहते कि क्या बलभद्र की तरह इसी कक्षा में बने रहना हो चाहते हो या पास होकर के अगली कक्षा में जाना चाहते हो? यह सुनकर सारा दर्जा हंस पड़ता। हंसने वाले वे होते जो पिछले साल आठवें में थे। तो मास्टर जी की ये बात सुन करके पूरी क्लास, पूरी कक्षा हंसने लगती और हंसने वाले वे होते जो पिछले साल टोपी से पिछली कक्षा में पढ़ने वाले, यानी आठवीं कक्षा के बच्चे थे। वह किसी न किसी तरह इस साल को झेल गया। झेल जाना मतलब सहन कर लेना। परंतु जब सन इक्यावन में भी उसे नवे दर्जे में ही बैठना पड़ा तो वह बिल्कुल गीली मिट्टी का लौंदा हो गया। गीली मिट्टी का लौंदा मतलब गीली मिट्टी का पिंड हो गया। तो इस साल तो वो किसी ना किसी तरह से सहन कर गया, लेकिन हद तो तब हो गई जब अगले साल भी वह नौवीं टाइफाइड हो जाने की वजह से वह फिर से फेल हो गया था और उसे नौवीं कक्षा में ही बैठना पड़ा था। तो अब तो वो बिल्कुल गीली मिट्टी के एक पिंड की तरह हो गया था, क्योंकि अब तो दसवें में भी कोई उसका दोस्त नहीं रह गया था। ठीक है, क्योंकि अब तो दसवीं कक्षा के जो उसके मित्र थे वो भी पास होकर के चले गए थे और अब दसवीं कक्षा में वो पहुँच गए थे जो पिछले साल नौवीं कक्षा में उसके साथ पढ़ते थे। तो अब उसका दसवीं कक्षा में भी उसका कोई मित्र नहीं रह गया था। आठवें वाले दसवें में थे, सातवें वाले उसके साथ। उनके बीच में वह अच्छा खासा बूढ़ा दिखाई देता था। ठीक है, तो जो उससे छोटी कक्षा के बच्चे थे, जो आठवीं में पढ़ते थे, वो भी दसवीं में पहुँच गए थे और जो सातवीं में पढ़ने वाले बच्चे थे, अब वो उसके साथ नौवीं कक्षा में आ गए थे। तो अब वो अपने से छोटी उम्र के बच्चों के बीच काफ़ी बड़ा दिखाई देता था। वह अपने भरे पूरे परिवार की ही तरह अपने स्कूल में भी अकेला हो गया था। मास्टरों ने उसका नोटिस लेना बिल्कुल ही छोड़ दिया था। नोटिस लेना मतलब उसकी तरफ़ ध्यान देना।
कोई सवाल किया जाता और जवाब देने के लिए वह भी हाथ उठाता तो कोई मास्टर उससे जवाब ना पूछता। तो अब जिस तरह से घर में टोपी अकेला था, घर में दादा, दादी थी, भाई थे, माँ पिताजी थे, लेकिन फिर भी वो अकेलापन महसूस करता था, वैसे ही अब वो स्कूल में भी बिल्कुल अकेला हो गया था। और अब तो मास्टरों ने भी उसकी तरफ़ ध्यान देना बंद कर दिया था। अब कभी अगर टोपी उत्तर देने के लिए हाथ भी उठाता तो भी मास्टर उससे उत्तर नहीं पूछते थे। परंतु जब उसका हाथ उठता ही रहा तो एक दिन अंग्रेज़ी साहित्य के मास्टर साहब ने कहा, तीन बरस से यही किताब पढ़ रहे हो, तुम्हें तो सारे जवाब जवानी याद हो गए होंगे। इन लड़कों को अगले साल हाई स्कूल का इम्तहान देना है, तुमसे पार साल पूछ लूँगा। तो हद तो तब हो गई जब अंग्रेज़ी के मास्टर जब अंग्रेज़ी के मास्टर ने टोपी से कहा कि तुम तो पिछले तीन साल से यही किताब पढ़ रहे हो तो तुम्हें तो सारे सवाल जबानी याद हो गए होंगे, तुम्हें तो सारे उत्तर आते होंगे। ठीक है, जो इस साल नौवीं कक्षा में बच्चे हैं, अगली साल वो दसवीं में जाएँगे तो उन्हें दसवीं का इम्तहान देना है। ठीक है, तो अभी मैं उनसे पूछ लेता हूँ, तुम तो पार साल मतलब अगले साल, तुम तो अगले साल भी इसी कक्षा में रहोगे, तो अगले साल तुमसे मैं उत्तर पूछ लूँगा। तो इस तरह से अंग्रेज़ी के मास्टर ने टोपी पर व्यंग किया। टोपी इतना शर्माया कि उसके काले रंग पर लाली दौड़ गई और तमाम बच्चे खिलखिलाकर हंस पड़े, तो वह बिल्कुल मर गया। जब वह पहली बार नवे में आया था तब वह भी इन्हीं बच्चों की तरह बिल्कुल बच्चा था। तो जब मास्टर साहब ने उसे इस तरह से जवाब दिया तो टोपी को बहुत शर्मिंदगी महसूस हुई। ठीक है, तो वो और कक्षा के जब बच्चे, सभी बच्चे टोपी पर हंसने लगे तो वो और भी ज़्यादा शर्मिंदगी महसूस कर रहा था। टोपी सोच रहा था कि जब वो पहली बार नवीं कक्षा में आया था तो वह भी इन्हीं बच्चों की तरह कम उम्र का था, बिल्कुल बच्चा ही था। फिर उस दिन अब्दुल वहीद ने रिसेस में वह तीर मारा कि टोपी बिल्कुल बिलबिला उठा। ठीक है, तीर मारना मतलब व्यंग करना। फिर एक दिन हुआ क्या कि अब्दुल वहीद ने रिसेस में मतलब मध्याह्न के समय टोपी पर व्यंग किया कि टोपी बिल्कुल ही आहत हो गया। वहीद क्लास में सबसे तेज लड़का था, मॉनिटर भी था और सबसे बड़ी बा, सबसे बड़ी बात यह कि वह लाल तेल वाले डॉक्टर शरफुद्दीन का बेटा था।
ठीक है तो वहीद क्लास में सबसे तेज था, साथ ही मॉनिटर भी था और वो लाल तेल वाले डॉक्टर शरफुद्दीन का बेटा था। उसने कहा, बलभद्र, अबे हम लो, अबे तो हम लोगन में का घुसता है? लोगन में मतलब लोगों में। एथन वाल, एथट वालों के से दोस्ती कर, हम लोग तो निकल जाएँगे, बाकी तुम्हें तो उन्हीं सबन के साथ रहे का हुई है। तो वहीद ने इस बार टोपी पर मजाक बनाते हुए कहा कि अरे बलभद्र, तुम हम लोगों से क्यों बातचीत करते हो? हम लोगों के साथ रहने की कोशिश क्यों करते हो? तुम तो आठवीं कक्षा के बच्चों के साथ दोस्ती करो, क्योंकि होगा क्या, हम तो अगले साल पास होकर के दसवीं कक्षा में पहुंच जाएंगे, तुम्हें तो उन्हीं आठवीं कक्षा के बच्चों के साथ बैठना है। यह बात टोपी के दिल के आर पार हो गई। तो ये बात टोपी को बहुत ख़राब लगी। उसने कसम खाई कि टाइफाइड हो या टाइफाइड का बाप, उसे पास होना ही है। इस बार उसने पास होने की ठान ली, परंतु बीच में चुनाव आ गए। डॉक्टर भृगु नारायण नीले तेल वाले खड़े हो गए। अब जिस घर में कोई चुनाव के लिए खड़ा हो गया हो, उसमें कोई पढ़ लिख कैसे सकता है। तो यहाँ पर टोपी ने ठान लिया था कि इस बार वो पढ़ के पास हो जाएगा, परंतु हुआ क्या, चुनाव के दिन आ गए और टोपी के पिता भृगु नारायण नीले तेल वाल तेल वाले इस बार चुनाव में खड़े हो गए। और जिस घर में कोई चुनाव के लिए खड़ा हो, वहाँ लोगों का इतना आना जाना रहता है कि पढ़ना लिखना संभव ही नहीं। वह तो जब डॉक्टर साहब की जमानत जब्त हो गई, तब घर में जरा सन्नाटा हुआ और टोपी ने देखा कि इम्तिहान सर पर खड़ा है। ठीक है, वो तो जब चुनाव खत्म हो गए और डॉक्टर साहब चुनाव में बड़ी बुरी तरह हार गए, इतनी बुरी तरह हार गए कि उनकी जमानत तक जब्त हो गई। तब जाकर घर में थोड़ी शांति हुई और टोपी ने देखा कि अब तो इम्तिहान परीक्षा बिल्कुल पास आ गई है। इम्तिहान सर पर खड़ा है मतलब परीक्षा बिल्कुल निकट आ गई है। वह पढ़ाई में जुट गया, परंतु ऐसे वातावरण में क्या कोई पढ़ सकता था, इसलिए उसका पास हो जाना ही बहुत था। टोपी बड़ी मेहनत से पढ़ाई करने लगा, परंतु घर का वातावरण ऐसा था, एक तो पहले चुनाव था उसके कारण नहीं पढ़ पाया, फिर उसके बाद टोपी के पिता चुनाव में इतनी बुरी तरह हार गए थे उनकी कि उनकी जमानत तक जब्त हो गई थी। तो घर में काफ़ी तनावपूर्ण माहौल था। तो ऐसे माहौल में, ऐसे वातावरण में पढ़ पाना कोई आसान काम नहीं था, इसलिए उसका पास हो जाना ही बहुत बड़ी बात थी। वाह, दादी बोली, भगवान नजरे बद से बचाए, रफ्तार अच्छी है, तीसरे बरस तीसरे दर्जे में पास तो हो गए।
ठीक है तो दादी ने फिर से पास हो जाने के बाद भी टोपी पर व्यंग करते हुए कहा कि भगवान नजरे बद से बचाए मतलब बुरी नज़र से बचाए, कि वाह भगवान बुरी नज़र से बचाए, रफ्तार तो बहुत अच्छी है बेटा, तीसरे साल ही सही तीसरी डिवीज़न में, थर्ड डिवीज़न में, तीसरे दर्जे में पास तो हो ही गए। तो बच्चों, आइए पढ़े हुए अंश के शब्दार्थ देख लेते हैं। सितम, जुल्म, मिसाल, उदाहरण, गीली मिट्टी का लौंदा, गीली मिट्टी का पिंड, नजरे बद, बुरी नज़र, बरस, साल, इम्तिहान, परीक्षा। तो बच्चों, हमने पाठ में देखा कि प्रेम न माने जात विचात, भूख न जाने खिचड़ी भात। ठीक है, जैसे पंक्ति है कि जब हमें भूख लगती है तो सादे से सादा खाना भी बहुत अच्छा लगता है। फिर खिचड़ी और बहुत जो अच्छे स्वादिष्ट व्यंजन है उसमें कोई अंतर महसूस नहीं होता। वैसे ही प्रेम जात विजात को, ठीक है, कौन मेरा है, कौन पराया है, कौन किस धर्म का है, कौन ऊँची जात का है, कौन नीची जात का है, इसको प्रेम नहीं मानता। प्रेम मानवीय रिश्तों की बुनियाद है। प्रेम जाति, धर्म, रहन सहन, रीति रिवाज, खान पान और सामाजिक हैसियत के बंधनों को नहीं मानता। ठीक है, प्रेम जो आपसी प्रेम के रिश्ते हैं वो जाति, धर्म, रहन सहन, रीति रिवाज और खान पान या समाज में हमारी क्या हैसियत है, इन बंधनों को नहीं मानता। ठीक है, फिर प्रेम क्या देखता है? प्रेम केवल अपनापन देखता है, मीठी बोली देखता है, अच्छा व्यवहार देखता है और उसे बाकी किसी बंधनों से कोई लेना देना नहीं होता। तो आइए पाठ के प्रश्न उत्तरों पर एक नजर डालते हैं। पाठ का पहला प्रश्न, इफ़न टोपी शुक्ला की कहानी का महत्वपूर्ण हिस्सा किस तरह से है? ठीक है, तो हमने पढ़ा था इफ़न और टोपी दोनों अलग-अलग धर्म के थे, लेकिन उसके बाद भी वो प्रेम के बंधन से बंधे हुए थे। तो उसका उत्तर होगा, इफ़न और टोपी शुक्ला अलग-अलग मजहब के होते हुए भी एक दूसरे से प्रेम रूपी अटूट बंधन में बंधे हुए थे। टोपी की दोस्ती पहले पहल इफ़न के साथ ही हुई थी। इफ़न के बिना टोपी शुक्ला की कहानी को समझा भी नहीं जा सकता है। इस तरह इफ़न टोपी शुक्ला की कहानी का महत्वपूर्ण हिस्सा है।
दूसरा प्रश्न है, अम्मी शब्द पर टोपी के घर वालों की क्या प्रतिक्रिया हुई? ठीक है तो जब हमने पाठ पढ़ा था तो देखा था कि जब टोपी ने अम्मी शब्द बोला था तो पूरे घर वाले टोपी से अलग अलग तरह से प्रश्न पूछने लगे थे। ऐसा लगने लगा था मानो उनकी परंपरा या संस्कृति खतरे में आ गई है। और एक मुसलमान मित्र बच्चे के साथ दोस्ती करना टोपी के परिवार वालों को बिल्कुल भी पसंद नहीं था और इस वजह से उसकी पिटाई भी हुई थी। तो इसका उत्तर होगा, अम्मी शब्द सुनते ही टोपी के घर वाले सकते की स्थिति में आ गए। उन्हें लगने लगा कि जैसे उनकी परंपरा और संस्कृति की दीवारें डोलने लगी हों। उन्हें लगा उनका बेटा बुरी संगति में फंस गया है। टोपी के सच बताए जाने पर घर में उसकी खूब पिटाई भी हुई। तीसरा प्रश्न है, टोपी ने इफ़न से दादी बदलने की बात क्यों कही थी? ठीक है तो हमने पढ़ा था कि टोपी की जो दादी थी उनका स्वभाव काफ़ी सख्त था। वो अक्सर ही टोपी को छोटी छोटी बातों पर डांटती फटकारती रहती थी और वहीं जब टोपी इफ़न के घर जाता था तो इफ़न की दादी उससे बहुत प्यार से बात करती थी, तो इसलिए उसने इफ़न से दादी बदलने की बात कही थी। तो इसका उत्तर होगा, टोपी की दादी का स्वभाव सख्त और अनुशासन प्रिय था। वे हमेशा टोपी को डांटती और फटकारती रहती थी। इसके विपरीत इफ़न की दादी असीम प्यार से भरी थी। वे कभी बच्चों को डांटती नहीं थी, उसे बड़े प्यार से अपने पास बैठाकर बातें करती थी। इसलिए टोपी ने दादी के इसी स्नेहपूर्ण स्वभाव के कारण इफ़न से दादी बदलने की बात कही। चौथा प्रश्न है, इफ़न की दादी के देहांत के बाद टोपी को उसका घर खाली सा क्यों लगा? ठीक है, क्योंकि हमने पढ़ा था कि इफ़न के घर जब भी टोपी जाता था तो वो दादी से ही बैठता था और दादी भी उसे अपने पास बैठाकर काफ़ी प्यार से बातें किया करती थी। ठीक है, इसीलिए जब इफ़न की दादी की मृत्यु हो गई तो वहाँ पर उसे दादी नज़र नहीं आती थी और उसे घर काफ़ी खाली खाली लगता था। इसका उत्तर होगा, एक पूरे घर में इफ़न की दादी ही थी जिससे टोपी प्रेम के अटूट बंधन से जुड़ा था। वे हमेशा उसे अपने पास बैठाकर उससे बातें करती थीं। अब उनके चले जाने के बाद कोई भी दादी की तरह प्यार से बोलने वाला उस घर में बचा न था। इसलिए इफ़न की दादी के देहांत के बाद टोपी को उसका घर खाली सा लगा। तो बच्चों, Topi Shukla पाठ हमें ये बताता है कि प्रेम का जो अटूट संबंध है, वो जात पात, धर्म रहन सहन खान पान किसी भी बंधन से काफ़ी परे होता है। ठीक है तो मैं उम्मीद करती हूँ कि ये पाठ आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।